MJPRU university Bareilly की तरफ से पीजी वाले सभी स्टूडेंट के लिए जिनके एग्जामिनेशन तेईस तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं, उनके एडमिट कार्ड यूनिवर्सिटी की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है सभी पीजी वाले स्टूडेंट के लिए जिनके एडमिट कार्ड अभी तक शो नहीं हुए थे, उनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। तो किस तरीके से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आपका फॉर्म नंबर या रोल नंबर खो गया है और या आपको पता नहीं है तो किस तरीके से आप उसको भी पता कर सकते हैं, ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखें। गाइज, MJPRU university के सभी लेटेस्ट अपडेट मैं आपके लिए लाता रहता हूँ, लेकिन आपसे ये शिकायत रहती है कि आप वीडियो को लाइक ही नहीं करते हैं और ना ही चैनल को Subscribe करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe कर दिया करें ताकि हमें भी हमारी मेहनत का फल मिल सके। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च करना है M J P R U I U M S dot in. Search करते ही फ्रेंड्स आपके सामने ये वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके आप सिंपली इस वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। तो यहां पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड एडमिट कार्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर या फॉर्म नंबर एंटर करना है और उसके बाद में यहाँ पर व्यू बटन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर रोल नंबर एंटर करके व्यू कर देता हूँ। व्यू करते ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एमएससी फाइनल ईयर का ये एडमिट कार्ड है, केमिस्ट्री सब्जेक्ट है और यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं इसे डाउनलोड करने का बटन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपका एडमिट कार्ड आपके सामने खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपके सब्जेक्ट्स और पेपर देखने को मिल जाएंगे और किस डेट में आपका एग्जामिनेशन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। टाइमिंग भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। फ्रेंड्स कुछ एडमिट कार्ड यहाँ पर टेक्निकल इशू की वजह से डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, लेकिन आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, आपको रेगुलरली ट्राई करते रहना है और आज शाम तक या फिर कल तक आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे। अब बात करते हैं गाइस जिन्हें अपना रोल नंबर पता नहीं है वो कैसे पता करेंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा होम का, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप इस वेबसाइट पर दोबारा आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर यूज़फुल लिंक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। इनमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा student exam form login info, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपनी कुछ डिटेल फिल करनी है। यहाँ पर सेलेक्ट डिग्री में आपको अपनी डिग्री सेलेक्ट करनी है। तो जैसे कि आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर सभी कोर्सेज आपके शो हो जाएंगे। आप जो भी कर रहे हैं B A, B S C, B com, M A, M S C, M com या जो भी आप कर रहे हैं, आपको यहाँ पर अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेना है। कोर्स सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको अपना नाम एंटर करना है और यहाँ पर आपको अपना फादर नेम या मदर नेम एंटर कर देना है। आप चाहें तो इन्हें ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, लेकिन नाम एंटर करना कंपलसरी है, आपको नाम एंटर कर देना है। नाम एंटर करने के बाद आपको व्यू पर क्लिक करना है और व्यू पर क्लिक करते ही गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके नाम के जितने भी स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में होंगे वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको आपका नाम देखने को मिल जाएगा, फादर नेम, मदर नेम और यहाँ पर आप आपकी डिग्री देख सकते हैं, आपके कॉलेज का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका रोल नंबर या फिर फॉर्म नंबर भी देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है। इस तरीके से आप फ्रेंड्स अपने रोल नंबर या फॉर्म नंबर को पता कर सकते हैं और एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह के और भी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को Subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।